देखिए मैं मानिय बिधायक जी के इस बयान का खंडन करती हूं अनिंदा करती हूं जो जनसंक्या निरंतर कानून देश-उपर देश में लागू करने की प्रिकरिया सुरू की जा रही है मैं सबसे पहले तो मानी प्रधानमंती और मानी मुखमत जी को बढ़ाई देती हूँ कि बहुत जल्दी ये कानून पास हो जो दलिस समाज के लोग हैं उनका वयान है कि उनकी बज़े से जो बेरोजगारी देश में बढ़ रही है लेकिन मेरा कहना है मुस्लिम सम्यूदाओ के लोगों को वो समझाएं अपने गलेवान में जहांके उन्होंने तीन तीन बीबियां करके बीस बीस तितितिस बच्चे पैदा कर रहे हैं उससे वो पैदा करके छोड़ देते हैं उनकी जन्सक्या इतनी बढ़ रही है कि इसी तरह भष्टाचार देश में फैल रहा है बेरोजगारी फैल रही है लोग चोरी चपोरियां करेंगे जब उनको रोजगार नहीं मिलेगा तो इसलिए सरकार ये कानून पास कर रही है कि ये दो बच्चों का कानून पास होना चाहिए ताकि बेरोजगारी हमारे देश से बिलकुल खत्म हो और सर्वसमाज जो है अच्छे तरीके से अपना जीवन यापन कर चाहिए